साथियों नमस्कार, मैं हूं dr Lokesh Bali, बैच अर्जुना में आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। क्या हाल चाल है, कैसे हो? रोज 9 बजे फिक्स टाइम है हमारा, इस चैनल पर आप लोगों के लिए मैं क्लास लेकर आ जाता हूं, जिसमें आपको UGC NET के लिए आप लोगों को मार्गदर्शित कर रहा हूं। बैच अर्जुना की आज हमारी क्लास नंबर 44 है। इससे पहले मैं आपको 43 क्लास पढ़ा चुका हूं, उसमें मैं आपको 4 यूनिट कंप्लीट करा चुका हूं। मैथ कंप्लीट करवा दी, रीजनिंग कंप्लीट करवा दी, लॉजिकल रीजनिंग, DI कंप्लीट करवा दिया और रिसर्च कंप्लीट करवा दिया। कहां मिलेंगी क्लास? ये मिलेंगी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में, पूरा बैच अर्जुना की Playlist दे रखी है, जाओ टक से सारी क्लासेज देख लेना। आज क्या पढ़ेंगे? आज पढ़ेंगे teaching aptitude. Teaching aptitude की क्लास नंबर आज हमारी होने वाली है 5। टॉपिक क्या रहेंगे? टॉपिक रहेंगे शिक्षण की अवस्था या क्रियाएं। इसके अलावा एक टॉपिक और होने वाला है, वो टॉपिक होना है लर्निंग कंडीशंस, कि आप किन किन परिस्थितियों में पढ़ सकते हो। ये टॉपिक आज की क्लास में होने वाले हैं। तो सभी दोस्तों का स्वागत है, इस्तकबाल है, नमस्कार है, सबको प्रणाम है। क्या हाल चाल है? क्या हाल चाल है भाई साहब? टीचिंग के फॉर्मूला पढ़ाया था, टीचिंग के फॉर्मूला पढ़ाया था। स्वागत है सब दोस्तों का। आज हम आगे बढ़ेंगे और आगे पढ़ने का प्रयास करेंगे। ओके गाइस, तो शुरू करें। वीडियो को लाइक कर दीजिए सभी। ओके, तो लास्ट डे हमने देखा था कि शिक्षण के सूत्र क्या है, जिसमें मैंने आपको पूर्ण से अंश की ओर मतलब समझा दिया, प्रत्यक्ष से अप्रत्यक्ष की ओर मतलब समझा दिया, मूर्त से अमूर्त की ओर समझा दिया, विश्लेषण, ये सारी चीजें समझा दी थी। आज हम पढ़ेंगे फेज ऑफ टीचिंग, कि टीचिंग में कौन कौन से फेज आते हैं। आइए शुरू करते हैं फेज ऑफ टीचिंग के बारे में, कि टीचिंग के कौन कौन से फेज आते हैं। सारे लोग एक बार सब लोग अपना प्रेम दिखाइए और मुझे बताइए कि कौन कौन देख रहे हैं। सब लोग कमेंट्स करो, लेकिन आपके नाम के आगे डॉक्टर लिखो, आपके नाम के आगे डॉक्टर लिखकर कमेंट करना। भाई आज नहीं तो कल आप डॉक्टरेट की उपाधि तो धारण करने ही वाले हो, तो मुझे पता लग जाएगा कौन कौन क्लास देख रहा है।
सर पीजी प्राइवेट कर रहे हैं, UGC NET का दे सकते हो? बिल्कुल दे सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। वॉइस नॉट क्लियर, अरे यार हाँ अब ठीक है वॉइस। हाँ यार वॉइस नॉट क्लियर हो रही होगी क्योंकि मैंने क्या कि वो मेरा वायरलेस उसको माइक को मैंने चार्ज कर दिया था। जब मैं उसको चार्ज कर लेता हूं ना तो उस समय क्लियरिटी ऑडियो की इतनी अच्छी नहीं आती है। आई थिंक अब बेहतर आ रही होगी वॉइस की क्लियरिटी। तो मेरी क्लास का नियम है कि आपको कॉपी पेन लेकर बैठना है ताकि हम एक एक चीज के नोट्स बना सकें अच्छी तरीके से। तो उम्मीद है आप लोगों ने नोट्स निकाल लिए होंगे और आगे पढ़ना हम लोग शुरू करते हैं। फेज ऑफ एजुकेशन क्या है, इस चीज को समझने का आप कोशिश करिए। और ये क्या है कि इतना ज्यादा इसको माना जाता है। एक बात बताओ, आप जब पढ़ते हो, अच्छा एक बात बताओ कि आपके पास एक फोन आया आपकी नायिका का, आपकी नायिका हो सकती हो फोन करने वाली, या आपका नायक हो सकता है। खासकर मैंने देखा है कि लड़के तो नहाते भी नहीं है, खासकर सर्दियों के दिनों में, है ना, लड़कियां भी नहीं नहाती हैं, एजुकेशन में तो ऐसा ही होता है। लेकिन क्या होता है कि आपके नए नए नैन मटक्का हुए हैं किसी से, नए नए अभी ताजा ताजा आपकी किसी से दोस्ती हुई है और उस दोस्त ने आपसे ये कहा कि क्यों ना मिला जाए, तो आपके मन में क्या भाव आएगा? मिलने से पहले एक्साइटमेंट आएगी? क्या होगा? आप क्या करोगे? अच्छे से नहाओगे, कपड़े नहीं तो रात में अगर सुबह मिलने जाना, रात को ही कपड़े धोओगे, प्रेस करोगे, ये करोगे, वो करोगे, मतलब आप एकदम ऐसा होने की कोशिश करोगे और सामने वाला पर्सन भी ये कोशिश करेगा। अब मेरी बात ध्यान से सुनने की आप एक चीज कोशिश करो। मैं एक बात सबसे पहले तो क्लास में टाइम का वो लगा लेता हूं, क्योंकि कुछ लोग ऐसे जिनको यही आइडिया नहीं होता क्लास कब होती है। अब होता क्या है, दो फेजेज होते हैं, एक होता है पोस्ट एक्टिव फेज और एक होता है साथियों, एक तो पोस्ट एक्टिव फेज होता है और एक होता है इंटरएक्टिव फेज। यानी आप किसी चीज की तैयारी करने से पूर्व और तैयारी करने के बाद में आपकी क्या अवस्था होती है। लेट से आप किसी यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं, तो प्रोफेसर हैं आप और आपको एक टॉपिक लेना है, लेक्चर लेना है, तो सबसे पहले आपका क्या ध्येय रहेगा कि यार उस लेक्चर को मैं पहले अच्छे से तैयार कर लूं। इसी को कहते हैं प्री एक्टिव फेज।
मान लो आप प्रोफेसर हो, प्री एक्टिव फेज को समझने की कोशिश करो कि मान लो आप किसी विश्वविद्यालय में पढ़ाते हो, आप प्रोफेसर हो और आपको एक्साइटमेंट है कि यार कल मुझे जाकर एक, एक लेसन पढ़ाना है, तो इसको क्या कहते हैं, प्री एक्टिव फेज कहते हैं। जब हम किसी कार्य को करने से पूर्व अगर हम उस कार्य के बारे में अगर तैयारी करते हैं तो उसको प्री एक्टिव फेज कहते हैं। कलम और अल्फाज इतने काफी हैं भाई, इतनी पढ़ाई काफी है। एक होता है प्री एक्टिव फेज। इस अवस्था में शिक्षण कार्य से संबंधित समस्त नियोजन, नियोजन का मतलब होता है योजना, नियोजन का मतलब होता है योजना शामिल किए जाते हैं। इसके प्रमुख सोपान है। सोपान का मतलब होता है चरण। आप एक तो नोट करते जाइए, मैं जितने भी आपको शब्दों के अर्थ बताऊं आप इनको नोट करते जाइए। चरण बोलते हैं इसको, या स्टेप बोल सकते हैं, स्टेप से लिख लीजिए। कार्य से संबंधित समस्त नियोजन शामिल किए जाते हैं। इसमें प्रमुख सोपान कौन-कौन से होते हैं? शिक्षण के उद्देश्यों का निर्धारण करना। भाई अगर मुझे कल कोई लेसन लेना है, कल कुछ पढ़ाना है, तो आज मैं निर्धारण कर लूंगा कि मुझे क्या-क्या पढ़ाना है। प्री एक्टिव फेज कहते हैं इसको, किसी टॉपिक को पढ़ाने से पूर्व। यानी शिक्षण की अवधारणा क्या है। मान लो आप प्रोफेसर हो और आपको कल जाकर पढ़ाना है किसी विश्वविद्यालय में, आपका गेस्ट लेक्चर है। जैसे अभी मान लो कि मैं थोड़े दिन पहले, अभी दो चार दिन पहले सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा गया, आपको बताइए ना, गया था ना मैं, मान लो सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा गया, मुझे वहां पर कुछ गेस्ट, गेस्ट लेक्चर लेने थे और उन लेक्चरों के अलावा मैं कई, आ, प्रतियोगिताओं में मैं एज ए, आ, जज गया था। आपको पता है किसने देखा होगा ना, मैंने डाला था, आई थिंक एक पोस्ट डाली थी एक दिन। कितने लोगों को पता है अभी मैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा गया था, जो महेंद्रगढ़ में है, दो तीन दिन पहले गया था। कितने लोगों को पता है बताइए? मैंने डाला था ना पोस्ट उसके बारे में, देखा ना आप लोगों ने? मैं दिखा देता हूं, अब दिखा देता हूं, कोई बात नहीं है अगर नहीं देखा है तो। मैं ये प्री एक्टिव फेज समझाने की आपको मैं कोशिश कर रहा हूं कि आप प्री एक्टिव फेज आप कैसे समझ सकते हो। ये यहां के वीसी हैं टंकन कुमार जी, वीसी हैं यहाँ के। अरे यार हाँ, अरे देखो प्रोफेसर का ही फोन आ गया। बड़े भाई को प्रणाम। अरे बड़े भाई अभी मैं यूनिवर्सिटी की बात कर रहा था कि यार मैं अभी दो तीन दिन पहले गया था सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ महेंद्रगढ़, उसके बारे में क्लास में। बताइए। मैं बढ़िया हूँ, हिट हूँ, एकदम मस्त हूँ।
हाँ यार, मतलब आप भी व्यस्त थे ना उस समय। बहुत शानदार यार, आपने वीडियो डाला, उसको प्राइवेट कर लिया क्या बाद में, वो अपने उसका प्रोग्राम का?
नहीं वो एक डाली थी तो उसमें क्या ना मैंने म्यूजिक डाल दिया था वो
आ, वो कॉपीराइट आ गया होगा ना। आ,
नहीं नहीं आया कॉपीराइट नहीं आया था तो प्रीति ने कहा कि वो नॉर्मल ज्यादा अच्छी लगेगी तो वो मैंने डिलीट करके फिर दोबारा से डाली वही।
okay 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 okay.
एक एक कटिंग करके डाल रहा हूँ, तो नहीं डाल रहा क्योंकि ज्यादा लंबे समय तक नेट चलता रहेगा।
नहीं वो मेरे पास है, मैंने वो क्या कि आपकी एक एक चीज शूट की थी तो मैं उसको मैं सेंड करूंगा आपको समय निकाल कर।
तुम करना क्योंकि जो यहाँ का जो कैमरामैन था ना वीडियोग्राफर जो था, उसने कहना कि वो कवि जो बोल रहा था बस कवि पे लगा के छोड़ दिया उसने ना।
हाँ हाँ हाँ, ऑडियंस नहीं ली थी, ऑडियंस नहीं ली उसने, है ना?
नहीं ना स्टेज पे बैठे कवि लिए।
अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक।
बेकार बनाई
हाँ मैं उसकी कॉल मैं आपको सेंड करता हूँ वो।
लेना क्योंकि परफेक्ट बनाई है।
हाँ तो मैं आज ही है ना नाइट को उनका एडिट करके भेजता हूँ आपको।
और भाई वैसे तो ठीक लगा।
अरे गर्दा गर्दा गर्दा।
सही है, लोकेश आएगा तो गर्दा तो हो ही जाएगा।
<laughs> भाई हम आएंगे तो गर्दा होगा ही, और क्या।
हाँ, हाँ, मतलब जितने लोग आए ना सबने बड़ी तारीफ की है कि साइंस के होके और कवि सम्मेलन और वो डिबेट भी कराया, ये भी कराया।
हाँ ये तो है, ये तो है।
हम, बाकी सही है।
विश्वविद्यालय अच्छा था यार। मैं यार मैं भी बड़े भाई क्लास में हूँ तो मैं आपको कॉल बैक करूंगा बाद में। ठीक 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 ठीक। अरे ये मित्र हैं मेरे, जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा में प्रोफेसर हैं। आ, ये ये अ, अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ क्या दिखा रहा था। ये उसी समय की फोटोग्राफ्स हैं, अगर मोबाइल पर पता नहीं, ये टंकन सर हैं जिनके वीसी हैं, जो यूनिवर्सिटी के वीसी हैं ये, और ये ये वीसी सर हैं ये यूनिवर्सिटी के, बड़े बहुत अच्छे इंसान हैं, बहुत विद्वान भी हैं। और ये देखो, ये मेरे स्पीच थोड़ा सा
Now I would like to invite Dr. Lokesh Bali sir to express Now I would like to invite Dr. Lokesh Bali sir to express experience about this debate competition. Sir, please come on the stage.
जिसमें आप सही और गलत का भेद आप अपने हिसाब से कर लीजिए। अब ये चीज हमको सिखानी है, अब हमारी जिम्मेदारी है, क्योंकि ये हमारे जमाने में हुआ। अब हमारी जिम्मेदारी है कि आने वाली जनरेशन को हम किस प्रकार से इसका यूजेज सिखाएं। तो ये समय है, ये है, और <laughs> ये वहीं के ही है, ये विश्वविद्यालय के फुटेज थे, तो मुझे लगा कि तुमको बता दूं यार, अच्छा लगेगा तुम्हें। रुक जाइए, अब आगे बढ़ते हैं और अपने टॉपिक को कंटिन्यू करते हैं। ये कमेंट्स में इस मोबाइल में देखता हूँ क्योंकि वो मोबाइल डिस हो गया।
देखा ना आपने ये, ये चीजें पहले जब मैंने आपको बताया था उस समय। ओके, तो क्या होता है, अरे यार हाँ ऑन ने जिक्र कर दिया। क्या होता है प्री एक्टिव फेज का मतलब ये होता है कि जैसे कि मान लो मैं विश्वविद्यालय में गया और तो मुझे मेरे माइंड में ये रहता है कि यार वहां पर मुझे क्या बोलना है, क्या क्या प्रोग्राम में क्या क्या करना है, इसे कहते हैं प्री एक्टिव फेज। तो हम सबसे पहले उद्देश्य निर्धारण कर लेते हैं, उसका पाठ्य वस्तु निर्धारण कर लेते हैं और शिक्षण का विधि का पता लगा लेते हैं, यार हमको जो भी बोलना है वो इस तरीके से बोलना है। इसे कहते हैं प्री एक्टिव फेज। कहते हैं कि आप कोई कार्य को करने से पहले आप किस प्रकार से उस कार्य को करने की इच्छा व्यक्त करते हो। जैसे कि मान लो नया नया नायक नायिका जब मिलते हैं तो अच्छे से नहाएंगे धोएंगे, ये सवाल पूछेंगे वो सवाल करेंगे, ये इस प्रकार के आपके मन में बहुत सारी बातें रहती हैं, इसे कहते हैं प्री एक्टिव फेज। ठीक, ये शिक्षण की एक अवधारणा है। तो उम्मीद है आप प्री एक्टिव फेज का मतलब समझ गए होंगे गाइस सबके सब। प्री एक्टिव फेज किसे कहते हैं? फेज का मतलब अपना चरण लगा लीजिए आप। प्री एक्टिव फेज का मतलब समझ गए आप। अब है साथियों इसके अलावा इंटरएक्टिव फेज, यानी अंतः प्रक्रिया अवस्था क्या है। अंतः प्रक्रिया अवस्था क्या है, इसे कहते हैं साथियों pre active phase. Pre active का फेज मतलब मैंने आपसे कहा कि मान लो इंटरएक्टिव फेज का मतलब क्या है कि आप किसी नायिका या नायक से मिलने गए, उससे पहले आपने नहाए धोए, कपड़े पहने, अच्छा सेंट लगाया, मतलब एकदम वो आज तो भाई गर्दा मचा के आएंगे। जैसे अंग्रेजी में कहते हैं या शहरों में कहते हैं डेट पर गए, पर गांव के लौंडे डेट पर नहीं जाते हैं, तो डेट वेट नहीं जानते हम लोग। हम लोग तो ऐसे जानते हैं कि उसे नायक नायिका से किसी से मिलने गए। अब एक फेज होता है मिलकर तुम बात क्या करोगे। चलो प्री एक्टिव फेज का मतलब तो जान लिया, एक्साइटमेंट था आपके मन में, लेकिन इंटरएक्टिव फेज का मतलब क्या है? अंत प्रक्रिया। अंत प्रक्रिया का मतलब है आपस में जब आप बात करोगे, आपस में बात करना। जब आप आपस में बात करोगे तो उस समय आपकी अवस्था क्या रहेगी, जब आप क्लास ले रहे होंगे तो उसकी अवस्था क्या रहेगी। देखो मैं मेरे अपने हिसाब बताऊं कि मेरी क्लास 9 बजे शुरू होती है। देखो मेरी क्लास 9 पीएम स्टार्ट होती है, मेरे पास तीन फेज होते हैं क्लास के। एक होता है प्री एक्टिव फेज, एक होता है प्री एक्टिव फेज, जब मैं क्या नोट्स बनाता हूं, पीपीटी बनाता हूं। प्री एक्टिव फेज में क्या करता हूं, मैं आपके लिए नोट्स तैयार करता हूं, आपके लिए पीपीटी बनाता हूं और यह सोचता हूं कि मुझे क्या-क्या बनाना है। इसे कहते हैं प्री एक्टिव फेज। फिर जब मैं क्लास ले रहा होता हूं, इसको कहते हैं इंटर एक्टिव फेज, अंत प्रक्रिया अवस्था, इसको कहते हैं इंटर एक्टिव फेज, इसको कहते हैं। और जब मैं क्लास को जब समाप्त कर चुका होता हूं, जब आप मुझे फीडबैक देते हो, इसे कहता हूं पोस्ट एक्टिव फेज। क्या कहता हूं इसको? पोस्ट एक्टिव फेज कहता हूं। तो आप ये सोचकर चलो कि आप एक प्रोफेसर हैं, आप मान लो कि ये लेसन इसने बजे का है, तो आप पहले उससे संबंधित चीजों को सीखोगे, जानोगे कि मुझे क्या-क्या करना है, फिर आप अपना लेक्चर दोगे। लेक्चर देने के बाद जब लेक्चर हॉल से आप बाहर आओगे, तब आपको फीडबैक मिलेंगे कि आपने कैसे पढ़ाया या कैसे नहीं पढ़ाया। ये तीन स्टेज होती हैं एजुकेशन की, इसे कहते हैं pre active phase, interactive phase और साथियों कहते हैं पोस्ट एक्टिव फेज। तीन प्रकार की क्रिया होती है ये एजुकेशन में। समझ गए आप लोग? समझ गए ना? ये तीनों चीजों का मतलब समझ गए आप? भाई इन चीजों का मतलब समझ गए ना आप? बस इतना आपके लिए काफी है। पक्का समझ गए? दोबारा आप दोहरा लेते हैं। सबसे पहले हमने पढ़ा था pre active phase. Pre active phase का मतलब क्या होता है? पूर्व तत्परता। इसका मतलब है कि हम किसी भी कार्य को करते हैं, यानी हमको मान लो कोई क्लास लेनी है, तो उससे पहले की हमारी मन स्थिति क्या है, हम क्या-क्या काम करेंगे, ये उस समय का फेज है। जब हम क्लास ले रहे होते हैं, इसे कहते हैं इंटरएक्टिव फेज। इसमें उस समय की बात करेंगे, एक तो विद्यार्थियों का निदान करेंगे, यानी आप जो पूछोगे उनका मैं क्या करूंगा, हल करूंगा, विद्यार्थी के सवालों को हल करूंगा। क्रिया की प्रतिक्रिया होगी, आप मुझे कमेंट्स पूछ करोगे तो मैं जो उसका जवाब दूंगा, यानी क्रिया की प्रतिक्रिया होगी। उद्दीपकों का चयन करूंगा और उद्दीपकों का प्रस्तुतिकरण करूंगा। उद्दीपक का मतलब है कि मैं यहां पर अलग-अलग प्रकार के उदाहरणों के माध्यम से आप लोगों को चीजें समझाने की कोशिश करूंगा। इसे कहते हैं इंटरएक्टिव फेज, इसे हिंदी में कहते हैं अंत्य प्रक्रिया अवस्था। इसके बाद में एक अलग फेज आता है, उसे कहते हैं पोस्ट एक्टिव फेज। इस अवस्था का मूल्यांकन से संबंधित बात है मूल्यांकन। मैंने क्या कहा कि आपको फीडबैक की बात होगी यहां पर।
इससे मूल्यांकन संबंधित होता है। मूल्यांकन के अभाव में शिक्षण उद्देश्यपूर्ण नहीं होता। किसी कार्य के लिए निर्धारित उद्देश्यों को किस हद तक हासिल या प्राप्त किया गया है, यह हमें मूल्यांकन से ही प्राप्त होता है। इस अवस्था में निम्नलिखित चीजों पर ध्यान दिया जाता है। जब आप किसी लेक्चर को ले लेते हो, ये उसके बाद की बात मैं आपसे कर रहा हूं। पहला है शिक्षण उद्देश्यों की प्राप्ति, कि यार आप जो टॉपिक पढ़ाने गए, क्या आपने वही टॉपिक पढ़ाया, क्या आपने जो सोचा था क्या वही होया, क्या आपका जो उद्देश्य था क्या वो पूरा हुआ कि नहीं हुआ। हमको सबसे पहले यह देखना चाहिए कि शिक्षण उद्देश्यों की प्राप्ति यहां पर हुई या नहीं हुई। पहला, समुचित मूल्यांकन विधियों का चयन, कि यहां पर समुचित मूल्यांकन विधि क्या है कि जिन जिन चीजों से, आंकड़ों से या आकलन लगाना था आपको किसी चीज के मूल्यांकन का, वो चीजें यहां पर पूरी हुई या नहीं, ये पोस्ट एक्टिव फेज में सारी चीजें आती हैं। और शिक्षण के द्वारा व्यवहार में बदलाव हुआ कि नहीं हुआ। शिक्षण के द्वारा व्यवहार का बदलाव का मतलब यह है कि मैं आपको teaching aptitude सिखाऊंगा और आप teaching aptitude सीख जाओगे, तब आप अपनी एग्जाम में उस बदले व्यवहार के अनुसार क्वेश्चन लिख कर आओगे और आप सफल हो जाओगे। ये शिक्षण के स्टेज होते हैं, इसे कहते हैं pre active phase, interactive phase और पोस्ट एक्टिव फेज। मेरे साथ फिर से दोहराओ, मेरे साथ दोहराओ, pre active phase, interactive phase और पोस्ट एक्टिव फेज, ये तीन फेज यहां पर माने गए हैं। ओके गाइज, चलो तीनों चीजों का मतलब आप समझ गए हो क्या? अरे कौन काट रहा है मेरी सगाई दादा? किसने क्या कह दिया भाई? भगा दो, भगा दो, कोई बात नहीं, ये सब आते जाते रहते हैं इस तरीके के बालक। ओके, तो अब हम अगले टॉपिक की तरफ आगे बढ़ते हैं और अगला टॉपिक यहां से पढ़ने का प्रयास करते हैं। तो हमने तीन फेज यहां पर जान लिए, तीनों फेज हमने साथ यहां पर पढ़ लिए। रुक जाओ, मैं इलाज ही कर देता हूं, रुक जाओ, मेरा मोबाइल खोलने दो मुझे, मेरे पास इलाज है सबका।
हम्म, हम्म, हम्म। अरे मैं ढूंढ तो लूं महाराज, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ। अरे मैं ढूंढ तो लूं महाराज, रुक जाओ रुक जाओ, देख रहा हूं। चलो छोड़ो, जाने दो। ओके, तो ये तीन चार चीजें हमने pre active phase, interactive phase और पोस्ट एक्टिव फेज हमने कंप्लीट यहां पर करवा दिया है। आइए हम अगले चीजों की तरफ यहां पर पढ़ते हैं। ओके, अब है साथियों मोटिवेशन की शक्ति है। एजु जब हम पढ़ाई करते हैं ना, अधिगम के लिए मोटिवेशन होना बहुत जरूरी है। आप नहीं देखते कई बार अखबारों में लिखा हुआ आता है, कई बार अखबारों में लिखा हुआ नहीं आता है क्या भाई, अखबार फेंकता हुआ बच्चा बना आईएएस, रिक्शे वाले का है। कई बार एक एक कहानी बहुत चला करती थी जब मैं खासकर यूपीएससी की पढ़ाई कर रहा था उस समय मुखर्जी नगर में, तब एक कहानी पता नहीं झूठी सांची, लेकिन एक कहानी चलती थी कि यार एक लड़का था वो डेली अखबार फेंकने जाया करता था। मतलब इस सच, इसकी मैं पूर्णता पुष्टि नहीं करूंगा, मुझे आइडिया नहीं है, लेकिन कहानी सुनो, एक कहानी बहुत चला करती थी कि यार एक बिहार में एक लड़का था, वो डेली अखबार सुबह चार बजे या पांच बजे जब भी अखबार का समय होता है उस समय किसी बंगलों पर अखबार फेंकता था। यानी एक अच्छा परिवार था, प्रतिष्ठित, या मतलब ये लगा लो कि उसके पिता वगैरह अच्छी नौकरी, वो अखबार फेंकता था। एक दिन क्या है कि वो पैसे लेने के लिए उस बंगलों या घर के अंदर गया। लड़के को उसकी जो सुंदर कन्या थी अच्छी लगी, लड़का हिम्मत वाला था। लड़का ने उसके पिता से सुंदर कन्या से विवाह की बात की कि मैं आपकी बेटी से विवाह करना चाहता हूं। तो क्या हो सकता है, उसकी कुटाई हो गई होगी। नियम तो यही कहता है ना कि कूट दिया होगा पकड़ कर, तेरी हिम्मत कैसे होगी, साला अखबार डालता है, तेरी हिम्मत कैसे हुई ऐसा, उसको पकड़ पकड़ कर कूट दिया होगा। नहीं, ऐसा हुआ नहीं। जो सामने वाला था वो अमरीश पुरी वाला नहीं था, वो परेश रावल टाइप था, समझदार व्यक्ति था। नहीं नहीं, मैं निजी जीवन की बात नहीं कर रहा हूं, समझदार मतलब फिल्मों के हिसाब से बता रहा हूं। तो उन्होंने कहा कि भाई तू कुछ बन जाएगा, I S Y S बन जाएगा, आई ए वाई ए बन जाएगा, आई ए वाई एस बन जाएगा, तो हम तेरा विवाह कर देंगे।
तो भाई क्या हुआ कि उस दिन के बाद उस लड़के ने अखबार पटकना छोड़ और पढ़ाई में जुट गया। और वो उसके बाद में जब आईएएस बनकर ही वहां पर गया और धूमधाम से शादी रचाई। अब इस बात की मैं पुष्टि नहीं करता हूं सही है या गलत है, लेकिन इसे कहते हैं मोटिवेशन, कि आपके अंदर मोटिवेशन होना बहुत जरूरी है किसी चीज की पढ़ाई के लिए या किसी भी कार्य को करने के लिए। अब मोटिवेशन ना दो टाइप के होते हैं। एक टाइप का मोटिवेशन तो ये होता है कि जैसे आप वीडियो देखते हो, जैसे मोटिवेशन का कोई वीडियो देख लिया है ना, या किसी की लाइन पढ़ दी कि जब तक तोड़ेंगे नहीं जब तक छोड़ेंगे नहीं, तोड़ेंगे फोड़ेंगे। आपने किसी का मोटिवेशन देख लिया, किसी का इंटरव्यू देख लिया और आप मोटिवेट हो गए। आपने दो तीन दिन पढ़ाई करी और फिर मोटिवेशन हवा निकल गई उस मोटिवेशन की। इस प्रकार के मोटिवेशन को कहते हैं बाह्य मोटिवेशन या बाह्य अभिप्रेरणा। इस प्रकार के मोटिवेशन कहते हैं बाह्य, यानी इसको कहते हैं अंग्रेजी में अगर कहें तो एक्सटर्नल मोटिवेशन कहते हैं। एक मोटिवेशन होता है आंतरिक motivation, internal motivation. Internal motivation ये होता है कि यार मैं तो बिल्कुल गरीब घर से हूं और मैं अगर नहीं पढ़ूंगा तो क्या होगा, मुझे तो अपने लिए नहीं पढ़ना है, अपने माँ बाप के लिए पढ़ना है, मुझे इसके लिए वो करना है। तो इसे कहते हैं इंटरनल मोटिवेशन। जब आदमी के अंदर से आग हो ना तो उसे कोई भी सर्दी उसको कपा नहीं सकती। ये मोटिवेशन हमेशा रहता है। जो एक्सटर्नल मोटिवेशन होता है, बाह्य मोटिवेशन होता है, वो थोड़े दिन बाद में डाउन हो जाता है, लेकिन जो आपके अंदर का जो जोश है ना वो कभी ठंडा नहीं होता। इसलिए मोटिवेशन एजुकेशन में, पढ़ाई में मोटिवेशन का होना बहुत ही जरूरी है। अगर आपके अंदर मोटिवेशन नहीं है तो काम नहीं बनेगा। जैसे बहुत से लोगों के बहुत सारे मोटिवेशन हो सकते हैं, जैसे कि मान लो अभी आपकी जेआरएफ में मान लो आपको पचास हजार फेलोशिप है, जैसे आपने जेआरएफ पास कर ली और जेआरएफ पास करने के बाद में आपकी पचास हजार फेलोशिप हो गई। कितनी होगी? पचास हजार फेलोशिप होगी। यार लोगों को ये मोटिवेशन है, यार पैसा आ रहा है हाथ में, बाप बढ़ाना भैया सबसे बड़ा रुपया, मोटिवेशन है अपने आप में। तो मोटिवेशन के बहुत सारे आधार हो सकते हैं कि आप किस आधार के मोटिवेशन की बात करो। ओके, अरे आपने भगा दिया कि किसी ने कमेंट किया था, वो भगा दिया कि उसको? सोनिया चक्रवर्ती कह रही कि मैं प्रोफेसर बनकर ही शादी रचाऊंगी। क्या बात है, क्या बात है, बहुत सोनिया भाई बहुत शानदार बात कही है। कोई आप भी प्रण कर लो कि मैं भी प्रोफेसर बनकर ही शादी रचाऊंगा, कर लो प्रण कर लो।
कर लो, क्या पता कि सोनिया जी आप ही के लिए प्रोफेसर बन रही हो या आप सोनिया की जी के लिए प्रोफेसर बन रहे हो। लिख दो, लिख दो कि मैं भी प्रोफेसर बनकर ही शादी रचाऊंगा जब तक ना। अरे वो गाना हो रहा ना, गोविंदा है, रानी मुखर्जी है, मैं तो तुमको ही दूल्हा बनाऊंगी चाहे कंवारी रह जाऊंगी टाइप एक गाना नहीं है। <laughs> तो भाई ये ये है, लिख दो, लिख दो, लिख दो। अंशु प्रिया कह रही है कि सब लोग लाइक कर दो वीडियो। अब तुम्हारी मर्जी है, करो या मत करो दादा, मैं तो मैं तो कह देता हूं, कभी कभी तो कह देता हूं, कभी कभी नहीं कहता हूं। तुमको अच्छा लग रहा है वीडियो तो कर दो लाइक, नहीं तो मत करो, क्या फर्क पड़ता है। सुमन वर्मा कह रही है सर मैं अपने पापा के लिए जेआरएफ करना चाहती हूं। इस प्रकार के मोटिवेशन को इंटरनल मोटिवेशन कहते हैं। बहुत बढ़िया सुमन, शाबाश। सरिता मीना कह रही है कि सर आप पुरानी मूवियां बहुत देखते हैं आप। अरे कोई जमाने में देखी थी भाई, एक जमाना ऐसा था, ऐसा ऐसा था कि सारी मूवियों की स्टोरी याद आए हो रहा करती थी। मामा ठाकुर ये डंडा झंडा लहराने के काम आएगा। एक जमाना था ऐसा जब मूवी की स्टोरी याद रहा करती थी। कम मूवी देखते थे लेकिन एकदम जहन में बैठी रहती थी, है ना। सपना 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 के साथ गाना गाना है मुझे। वो एक जमाना अलग था यार। मतलब बहुत पुरानी बात नहीं कह रहा हूं, लेकिन एक मूवी आई थी दिलवाले, अजय देवगन और मिथुन चक्रवर्ती दो ही गांवों में सुपरस्टार हुआ करते थे। ये शाहरुख सलमान को तो अब जानने लगे लोग, पहले दो ही सबसे बड़े हीरो हुआ करते थे जिसमें ज्यादा मार धाड़ वाली फिल्म, जैसे एक तो थे मिथुन चक्रवर्ती, ये चलता था एक्शन उसका। और मतलब मिथुन चक्रवर्ती का तो ऐसा था, उसके साथ जब तक कुछ घटता नहीं था, यानी कि मां बहन के साथ कुछ नहीं होता था या घर में कुछ नहीं घटता था, तब तक उसके अंदर जोश नहीं जागता था। और उसके बाद में तो भाई ओ हो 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 गर्दा। और एक सुपरस्टार था गांव में, अजय देवगन। अजय देवगन का वही हेयर स्टाइल, थोड़ी गर्दन टेढ़ी और ऐसी आगे से ऐसे बड़े बाल, वो हेयर स्टाइल। और दिलवाले एक मूवी आई थी, दिलवाले मूवी देखकर तो गांव में पता नहीं कितने लौंडे जवान हुए होंगे। आय हाय हाय, आस की करना सिखा दिया उस मूवी ने।
आस्की करना सिखा दिया। जब मैं बहुत ही छुटका था तब गांव में टीवी वगैरह नहीं थी इतनी, बीसीआर लेकर आए थे, कभी कभी शादियों में बीसीआर नहीं आता था कि यार आज तो फलाने की शादी है बीसीआर आएगा, तो वो कैसेट वाली बीसीआर देखे, फिर सीडी लाकर देखे, फिर डीवीडी लाकर देखे। आजकल तो सीडी डीवीडी का जमाना ही चलेगा। अब तो ऐसा कोई आ, इंटरनेट फ्री मूवी कहीं भी देखो, पहले तो पांच रुपए में एक डलवाया करते थे। बहुत चीजें बदल गई हैं यार अब मेरा अपने। तो यार जमाना बदल गया है, अब धीरे धीरे चीजें बदलेंगी। तो उस समय थी दिल जले सकाल, सपना समझकर भूल न जाना, ओ दिल वाले साथ निभाना, ऐसे गाने आया करते थे यार कोई जमाने में, सकाल। और अजय देवगन बहुत तगड़ा सुपरस्टार था गांव में। शाहरुख खान, सलमान खान तो बहुत गांव में पॉपुलर, तो अभी भी अब होने लगे हैं लौंडों के बीच पॉपुलर, तो एक जमाने में यही पॉपुलर थे, बहुत अलग चीज थी। मान रहे हो मेरी बात को आप लोग? तो अगर मेरी बात से एग्री कर रहे हो तो वीडियो को लाइक करो, तब पता लगेगा। हाँ मेरे जैसे हेयर स्टाइल बिल्कुल भाई, मैं सच बताऊं, मैं पहले मेरे बाल उसी तरीके के थे कि मैं अजय देवगन वाले स्टाइल ही अभी भी है, मतलब अभी तो नहीं कह सकते, पर पहले थोड़ा ऐसे करके, थोड़ा बाहर ऐसे रख के, ये थोड़ा छज्जा बना रहता था ऐसे, पूरा एकदम छज्जा, इसको छज्जा बोलते थे गांव में। ऐसे बालों के बीच में ये थोड़ा छज्जा बना रहता था, ऐसे बाल करके थोड़ा सा उसको आगे कर लेते और उसके बाद में ये छज्जा बनता था ऐसे बालों का, <laughs> ये बनता था छज्जा। तो वो उस भाई ये था। और थोड़ी सी लौंडे भी ऐसे थोड़ी गर्दन टेढ़ी करके डिसम डिसम डिसम। <laughs> यार पहले की बात अलग थी, अब तो मैं मेरे बाल को मेरी स्टाइल से कर लेता हूँ। चलो कल ही मैंने कुछ, एक मंजू कुमारी है, वो कहता है ना कि नया नया एक कहावत है ना कि मतलब ए, हमारी Class में ऐसे शब्द नहीं बोलूंगा मैं। एक लड़की है कुमारी नाम की, क्या नाम है उसका, आज नई आई है पहली बार शायद, मंजू कुमारी, बार बार रख रही है, बार बार लिख रही है sir continue, sir continue, sir continue, sir continue. अरे भाई कल ही पढ़ाया था, एजुकेशन के साथ मनोरंजन जरूरी है, ये कल ही पढ़ाया था teaching aptitude में मैंने। अगर एजुकेशन के साथ मनोरंजन नहीं है तो फिर एजुकेशन भी नहीं है, तो मनोरंजन भी तो जरूरी है ना भाई।
कंटिन्यू कंटिन्यू। इतने दिन से क्या माँ मान के गई थी क्या जो अभी आई है पढ़ने के लिए? मेरी क्लास में तो अब तक 45 क्लास हो चुकी हैं, कहां गई थी इतने दिनों से? थोड़े दिन में सिलेबस पूरा हो जाएगा। 45 क्लास हो गई हैं, 5 यूनिट कंप्लीट हो गए हैं। आगे और 40 क्लास करूंगा, 5 यूनिट कंप्लीट। 100 भी क्लास नहीं होगी, 90 क्लास के नियर बाई, अस्सी नब्बे पिचानवे क्लास से पूरा सिलेबस कंप्लीट। इतने दिनों से कहां गई थी? एक क्वेश्चन है, डीयू में जेआरएफ के बाद भी पीएचडी एंट्रेंस दे सकते हैं यार? कोई जरूरत नहीं है, जेआरएफ के बाद डीयू में पीएचडी एंट्रेंस देने की जरूरत नहीं है। अरे भाई कल ही सिखाया था, क्लास के साथ थोड़ा सा मनोरंजन भी जरूरी है। अगर आप बिल्कुल मनोरंजन नहीं रहेगा तो बिल्कुल आप ऐसा सोचोगे कितना नीरस मास्टर है। अरे मैंने बहुत दुनिया देखी रे भाई दादा, यूनिवर्सिटी कैंपस में आराम से मस्त रुमाल बिछाकर सोया करता था मैं। क्या दिन थे यार पीएचडी के दौरान, आय हाय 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 हाय, मजा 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 मजा। रात में हम लोग ऐसे ही रुमाल बिछाते, गमछा दिखाता हूं और गमछा बिछाकर सोने का अलग, यूनिवर्सिटी कैंपस में रहने का मजा ही अलग है। चारों तरफ लड़का लड़की घूम रहे हैं, चारों तरफ कोई की प्रेमिका बन गई है, अगर प्रेमिका नहीं बन पाई तो बहन बन गई है। खासकर इंटेलिजेंट लड़के लड़कियों के साथ में ऐसा होता था, अगर लड़का कोई इंटेलिजेंट है तो पहले कोशिश की जाएगी उसकी प्रेमिका बनी जाए, अगर प्रेमिका बनने में पार नहीं पड़ रही तो उसकी बहन ही बन जाओ। अरे हमने सारे रंग देखे हैं जीवन के, सारा गमछे देखे हैं, मस्त ऐसा गमछा, ये देखो ऐसा व्हाइट तौलिया, इसका भी अपना जलवा है भाई यार, इसका भी अपना जलवा है, तौलिए का भी, इसका भी अपना जलवा है। ऐसे गमछा बिछाते थे हम, ऐसे बिछाते थे गमछा और ओढ़ कर क्या सोते थे यूनिवर्सिटी में भाई। स्टूडेंट लाइफ में क्या हमने मजे लूटे हैं जीवन के। अरे भाई रोज 9 बजे क्लास होती है, लिख रखा है डेली 9 बजे। मजेदार मजेदार मजेदार, क्या जीवन जिया है यार, बेहतरीन। साम्राज्यवादियों, साम्राज्यवादी, साम्राज्यवादी का मतलब जानते हो आप क्या होता है साम्राज्यवादी? चलिए आगे बढ़ते हैं। सर जी आपकी कोई नायिका नहीं थी क्या? अरे बाप रे, बहुत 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 सर एक दीपक कह रहे हैं, दीपक तू चाहता कहाँ है भाई बीच बीच में? दीपक कह रहे सर एक डायलॉग सुनिए सर, मेरे दुश्मनों को सर छुपाने के लिए जगह देने वालों मैं तुम्हारी चिताओं को जलाने जलाने के लिए जगह नहीं दूंगा। करण अर्जुन फिल्म से है। अरे वाह क्या बात है। करण अर्जुन की शूटिंग हुई थी अलवर में, अलवर सरिस्का है, अलवर में जगह है सरिस्का, और मैं वहीं का रहने वाला हूँ, नियर बाई अलवर के नियर बाई का रहने वाला हूँ। मेरा मूल जो गांव है वहीं का ही है, उधर का ही, मतलब। तो बड़ा बिल्कुल क्या गाना है बंधन, तो ये आपका और हमारा बंधन है भाई। देखो यार मैं आप लोगों से, अच्छा एक बात बताओ, अपनी क्वालिफिकेशन लिखो, आप अपनी क्वालिफिकेशन लिखो, मतलब अभी बीए कर रहे हो या बीए कर ली, एमए कर रहे हो या एमए कर ली, ये सब बताओ। आपका वर्तमान स्टेटस क्या है, या एमए किए हुए कितने दिन हो चुके हैं, या एमए फर्स्ट ईयर हो, सेकंड ईयर हो, थर्ड ईयर हो, पूरा स्टेटस बताओ, तब तुमको लाइफ का प्लान बताता हूं मैं, मजेदार, ताकि आप जीवन में कभी असफल ना हो। सर प्यार का पहला खत लिखने में वक्त तो लगता है, नए परिंदों को उड़ान में वक्त तो लगता है, जिस्म की बात नहीं उनके दिल तक जाना, लंबी दूरी तय करने में वक्त तो लगता है। पवन गहलोत, क्या बात है सैनी साहब, छा गया यार। एमए सेकंड सेम, पीएचडी में कितना, बीए सेकंड ईयर, ठीक है, एमए कंप्लीट हो गया है, सिमी कितने दिन पहले हुआ है, बीए कर रही हूँ, एमए चल रही है, एमकॉम चल रहा है, एमए कर रही हूँ, बाप रे, पीएचडी डन है sir, okay, MA third year sir, लगता है आज पढ़ाने का मन नहीं है। पूनम कुमारी पढ़ा रहे हैं बेटा, ओके तो ओके ओके ओके, चलिए बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया। चलिए तो हमने मोटिवेशन की बात कर ली, एक बाह्य प्रेरणा होती है और एक आंतरिक प्रेरणा होती है। अब हम बात कर लेते हैं अभिप्रेरणा का शैक्षणिक महत्व क्या है। आपके अंदर अगर मोटिवेशन है ना, तो आपकी एजुकेशन को ये मोटिवेशन कैसे बाउंस बैक करेगा, ये मैं आज को आपको बताने जा रहा हूं, क्योंकि मोटिवेशन ही आपके एजुकेशन को बाउंस बैक करेगा एक तरीके से, वो आपके अंदर इतनी पावर डेवलप करेगा कि आप चीजों को एकदम सही तरीके से पढ़ना शुरू कर दोगे। शुरू करते हैं। पहली बात, अधिगम के लिए प्रोत्साहन हेतु। अधिगम का मतलब क्या होता है, मैंने आपको सीख दिया, सीखना।
लर्न करना, किसी चीज को सीखना है, लर्न करना अधिगम कहते हैं। अधिगम के लिए आपको प्रोत्साहन मिलेगा अगर आपके अंदर मोटिवेशन है तो। यार मुझे तो पढ़ना है, मुझे फोड़ना है, अंदर आपके अंदर मोटिवेशन है कि यार मुझे तो बस करना है ये काम, तो आपके अंदर यही मोटिवेशन आपको रात में नींद नहीं आने देगा, है ना, आपको हमेशा जगा के रखेगा। अधिगम के लिए प्रोत्साहन मिलेगा, व्यवहार में परिवर्तन होगा। व्यवहार में परिवर्तन का मतलब ये नहीं कि आप किसी से लड़ाई झगड़ा करना बंद कर दोगे, मतलब ये है कि आप कोई चीज पहले नहीं जानते उसको जान गए हो और उसको जानकर ही काम करोगे। और विद्या ददाति विनियम, विनियम ददाति पात्रताम, और विद्या हमेशा विनम्रता को जन्म देती है। तो व्यवहार में अधिक अधिक ज्ञान अर्जन हेतु, अधिकाधिक जब आपके अंदर मोटिवेशन रहेगा ना तो आप हर चीज से ज्ञान को खींचने की कोशिश करोगे, हर चीज को सीखने की कोशिश करोगे। इसे कहते हैं अधिक अधिक ज्ञान अर्जन करना। यह है अभिप्रेरणा का शैक्षणिक महत्व। अनुशासन विकसित करना, पढ़ लिख जाओगे तो कायदे में रहोगे और कायदे से चलोगे, कायदे के कपड़े पहनोगे, कायदे से बात करोगे, झगड़ते नहीं डलोगे किसी का लट के जोर से भाई ले आजा आजा आजा। वो कहते हैं ना, बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि ज्ञानी से ज्ञानी मिले करे ज्ञान की बात। कहते हैं कि ज्ञानी से ज्ञानी मिले करे ज्ञान की बात, और मूर्ख से मूर्ख मिले खे घूसा खे लात। तो मूर्ख से मूर्ख घूसा लात की बात करेगा, ज्ञानी से ज्ञानी ज्ञान की ही बात करेगा। तो ज्ञान से वो आपको अधिक ज्ञान अर्जित करने के लिए शोभा देता है, मार्गदर्शन देता है। खुद सीखोगे, दूसरों को सिखाओगे, सामाजिक और चारित्रिक गुण आपके अंदर विकसित होंगे और उच्च आकांक्षाएं आपके अंदर होंगी कि भाई आप बड़ा सोचोगे, आपका विजन बड़ा रहेगा, आपकी सोच छोटी नहीं रहेगी। अगर आपके अंदर मोटिवेशन है तो इतने फायदे इस मोटिवेशन के आपको यहां पर मिल जाएंगे। अगर आपके अंदर मोटिवेशन है कि यार मुझे तो जेआरएफ करना है, मुझे तो यार प्रोफेसर बनना है, मुझे यार अपने नाम के आगे डॉक्टर लगाना है और ये मैं अपने माता पिता के लिए करूंगा ताकि उनकी गरीबी दूर हो सके, तो भाई साहब आप ज्यादा पढ़ोगे, रात में सोओगे नहीं, अच्छा व्यवहार करोगे। एग्री? इस बात को समझ रहे हो आप? टारगेट कह रहे हैं, टारगेट विथ अविरल कह रहे हैं कि मोहब्बत करना गुनाह है तो मैं ये गुनाह मैं करूंगा। क्या बात है लौंडे, लौंडे लाएंगे क्रांति, मुझे पता है। मोहब्बत करना गुनाह है तो ये गुनाह मैं करूंगा जरूर, मोहब्बत करना गुनाह है तो मैं गुनाह मैं करूंगा जरूर। लोग कहते हैं मोहब्बत नहीं मिलती है, मगर इस मोहब्बत जेआरएफ को मैं हासिल करूंगा जरूर। अरे मैंने कहा था कि लौंडे लाएंगे क्रांति, चेले लाएंगे क्रांति। शाबाश, कर भाई कर।
कर कर कर, अच्छी बात है, कम से कम जेआरएफ से ही मोहब्बत कर, नहीं तो मैं कहता हूं कि बेटा प्यार मोहब्बत धोखा है और पढ़ ले बेटा मौका है, मैं ये भी कहता हूं। पर ठीक है, अपनी नायिका मान लो जेआरएफ को। पहले के जमाने में भक्ति हुआ करती थी, ऐसे अलग अलग भक्ति की प्रणाली हुआ करती थी। कोई भगवान को, कोई जो भगवान है ना, अपने आप को भगवान की सखी समझता था, कोई अपने आप को राधा की सखी समझता था, कोई भगवान को अपना, भगवान के लिए अपने आप को दास समझता था कि यार मैं तो भगवान का दास हूं। कोई कहता हूं मैं तो भगवान का सखा हूं, कोई कहता है मैं तो भगवान की प्रेमिका हूं। बहुत सारे पुरुष स्त्री के कपड़े धारण करके भगवान की पूजा इसलिए करते थे कि उनका मानना यह था कि मैं अपने आराध्य की अगर स्त्री के कपड़ों में पूजा करूंगी या करूंगा तो वो मेरे प्रति जल्दी आकर्षित होंगे और मुझे इस भवसागर से पार लगाए। तो सही है यार, अगर अपनी नायिका या नायक, अगर आप जेआरएफ को चुनते हो, जेआरएफ को अपना नायक मानते हो तो कोई बुराई नहीं है। ओके गाइस, अगली चीज हम पढ़ेंगे अधिगम की परिस्थितियां। अधिगम में क्या-क्या परिस्थितियां होती हैं, किस-किस तरीके से अधिगम करवाया जाता है। अब अधिगम की परिस्थिति क्या है, देखो यार, कोई है जो महल में पढ़ रहा है, ट्यूशन वाले उसके पास लग रहे हैं पूरे दिन, उसकी परिस्थिति अलग। कोई व्यक्ति है विश्वविद्यालय में जाकर पढ़ रहा है, उसकी परिस्थिति अलग। कोई आप हो ऑनलाइन पढ़ रहे हो, आपकी परिस्थिति अलग। मैं हूं इस कमरे में गेट लगाकर बैठा हूं और बाहर से मान लो किसी ने गेट खटखटाया। अभी मैं आपको बता दूं, मेरी रिसेंटली मेरा विवाह हुआ है, अभी अभी एक साल पहले ही मेरा विवाह हुआ है, मैं आपको बता दूं। तो मान लो कि जो मेरी घराड़ी है वो गेट खटखटा दे और ये कहे कि बाहर निकल, पूरे दिन इस कमरे में पड़ा रहता है, वो बर्तन साफ करने हैं, वो कपड़े धोने हैं, वो खाना बनाना है, तो मेरी परिस्थिति अलग हो जाएगी। अच्छा खासा पढ़ाता हुआ व्यक्ति को बाहर जाना पड़ जाएगा। अब हम जो पढ़ रहे हैं ना, वो पढ़ रहे हैं कि एजुकेशन में परिस्थितियां किस प्रकार से बाधक होती हैं या परिस्थितियां किस प्रकार से सहायक होती हैं। एक उदाहरण के रूप में समझो, आपने देखा होगा कि यार कोई टाइम पर जब हम स्कूल में पढ़ा करते थे, आज का जमाना तो अलग है, पहले तो हमारे पिता तो कहकर आते थे ना स्कूल में कि कूटो कूटो, जितना कूट सको इनको कूटो। मेरे फादर की बात बताओ, मेरे फादर ऐसे ही कह गए उनको कूटो, इनको हार्ड फोड़ो इनके, ताकि सीख सके। ठीक, अधिकतर लोगों के साथ ऐसा ही होता होगा उस जमाने में।
तो क्या होता है, पहले कोई कोई टीचर किसी किसी दिन बहुत ज्यादा पीट दिया करता था। तो हमारे एक टीचर था जिसका नाम रखा था भांड, जिसका हमने भांड नाम रख रखा था। वो क्या था कि अपनी बीवी से डरता था हमेशा। उसकी बीवी ना उसकी मूंज बना के रखती थी। और ये पता कैसे लगा कि उन्हीं के गांव के लड़के स्कूल में आया करते थे कि यार भांड सर की आज तो लंका लगा दी है ना मास्टरनी जी ने। तो मास्टरनी खुर्राट थी, तो किसी दिन भांड को रोटी ना करी है ना, मतलब हमने नाम रख रखा था गुरुदेव है, वो बात छोड़ो, किसी दिन रोटी ना करी मतलब एक तरीके से लगा लो कि मतलब थोड़ा सा उसकी डिबरी कैडी कर रखी। तो वो क्या करता एकदम मूड खराब करके स्कूल में आता। अब वो घर का गुस्सा कहीं ना कहीं तो उतारेगा ना भाई, उतारेगा कि नहीं उतारा बताओ। अगर आदमी घर से गुस्सा होकर जा रहा है, अपनी मास्टरनी घरवाली से पिट कर जा रहा है स्कूल, तो गुस्सा उतारेगा कि नहीं उतारेगा? छोटी छोटी बात पर वो चिड़चिड़ा हो जाएगा और बच्चों को पीटने लग जाएगा। अब इससे अधिगम प्रभावित हुआ कि नहीं हुआ मुझे बताओ भाई। किसी मास्टर की घरवाली ने घर पर डिबरी कैडी कर दी, उसका फल स्कूल में जाके बच्चों को मिला। इससे अधिगम प्रभावित होगा कि नहीं होगा? होगा ना, इससे भी अधिगम प्रभावित होगा। तो अब हम जो पढ़ रहे हैं ना, अधिगम के प्रभावित होने के कारण पढ़ रहे हैं कि किस किस तरीके से अधिगम हमारा प्रभावित हो सकता है और किन किन परिस्थितियों में प्रभावित हो सकता है। तो हम जो पढ़ेंगे, हेडिंग डालो अधिगम की परिस्थितियां, हेडिंग डालो अधिगम की परिस्थितियां। ठीक है, अधिगम की परिस्थितियां, अधिगम की परिस्थितियां लिखो। मैंने आपको अधिगम का मतलब पहले ही समझ चुका हूं। अधिगम का मतलब होता है सीखना या लर्न करना। अधिगम का मतलब होता है किसी स्कूल, कॉलेज, विश्वविद्यालय में तो अधिगम प्राप्त करेंगे ही करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं कि केवल यही अधिगम प्राप्त होगा। अधिगम एक ऐसी प्रक्रिया है जो जीवन के अंतिम समय तक हमको प्राप्त होती रहती है। इसे कहते हैं हम साथियों अधिगम। चलिए अधिगम को समझाने का प्रयास करते हैं। एक एक बार चीजें पढ़ लेते हैं। शिक्षण प्रक्रिया में अधिगम अर्थात सीखने की तुलना में अधिगम की परिस्थितियां अधिक उपयोगी हैं। रॉबर्ट गेने ने अपनी पुस्तक, थोड़ा ध्यान रख लेना, अपनी पुस्तक द कंडीशन ऑफ लर्निंग में अधिगम की निम्न आठ दिशाओं, आठ भेदों के बारे में लिखा। ये दिशाएं कठिनाइयों के स्तर पर क्रम से रखी गई हैं, ऊपर से नीचे जाने पर कठिनाइयों के स्तर बढ़ता यहां पर गया है। पहला है साथियों संकेत अधिगम।
क्या हम संकेतों के माध्यम से नहीं सीख सकते? संकेत अधिनियम क्या है? क्या हम संकेतों से नहीं सीख सकते? जैसे मैंने ये किया, ए, आप चुप हो जाओगे, इधर चुप हो जाओगे। जब मैं आपको कम्युनिकेशन पढ़ाता हूं ना, तो कम्युनिकेशन कई तरीके के होते हैं। जब कम्युनिकेशन में एक आता है आपके भावों के साथ बात करना। इशारों में जब हम बात करते हैं ना, इशारों में, वो नैनों की ये बात नैना जाने रहे, यानी आंखों आंखों में इशारा हो गया, मुंडा गोरा रंग देखकर दीवाना हो गया। मतलब आंखों से भी हम बात कर सकते हैं। वो कहते हैं ना, कहत नटत रीजत खिलत और मिलत खिलत लजियात और भरे भवन में करत है नैनन ही सु बात। यानी नैन आंखें भी बात करती। उसी तरीके से संकेतों के माध्यम से भी हम चीजों को सीख सकते हैं। क्या है? सीख सकते हैं। क्या है? संकेतों के माध्यम से भी हम सीख सकते हैं। आप केवल यहां पर ये इतना महत्वपूर्ण चीजें नहीं है कि हम इनकी इन सब चीजों पर ध्यान दें, हम केवल इतना ध्यान देंगे। एक होता है संकेत अधिगम, उसके बाद में होता है एक शब्द होता है उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम। मैंने एक दिन आपको उद्दीपन का मतलब समझाया था, आज फिर समझा रहा हूं। उद्दीपन अनुक्रिया किसे कहते हैं, इस चीज को समझने के लिए आइए मैं एक छोटे से एक बोर्ड का प्रयोग करता हूं कि उद्दीपन अनुक्रिया क्या होती है, क्योंकि ये आपको समझाना आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। एक शब्द है उद्दीपन अनुक्रिया, सारे लोग नोट कर लो या थोड़ा सा ध्यान से इस चीज को देखो। उद्दीपन अनुक्रिया, मैंने दो शब्द बताए थे एक दिन, आलंबन और एक उद्दीपन। यानी कि जिसके मन में भाव पैदा हो रहे हैं वो आलंबन है, और जिसकी वजह से भाव पैदा हो रहे हैं वो उद्दीपन है। इतनी बात। एक उदाहरण के रूप में चीजों को मैं समझा देता हूं कि ये एक पेड़ है। ये क्या है? एक पेड़ है, एक पेड़ है ये। इसमें आम लटक रहे हैं, आम बहुत सुंदर सुंदर अच्छे अच्छे फल आ रहे हैं। एक पेड़ है ये, धूप पड़ रही है, एक रास्ते पर एक राहगीर जा रहा है। रास्ते पर क्या जा रहा है? राहगीर है।
उसने इन आम को देखा और मन क्या हो गया, ललचा गया, मन ललचा गया। अब ये आम क्या है, उद्दीपन है। ये आम क्या है इस समय, उद्दीपन है। इसका मन कर रहा है कि मैं इन आमों को खा लूं। और ये क्या है, राहगीर क्या है, आलंबन, इसको आलंबन कहते हैं। ये राहगीर क्या आलंबन है। अब मैंने आपको जो शब्द बताया था उसका है कि आलंबन अनुक्रिया अधिगम। क्या है, उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम। अगर मान लो कि ये उद्दीपन अगर कोई क्रिया करे, इससे इस राहगीर को ज्ञान प्राप्त होगा। आइए इस कॉन्सेप्ट को मैं समझाने का आपको प्रयास करता हूं। हमारे सामने लाइन क्या है, उद्दीपन अनुक्रिया, उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम। इस शब्द को अनुक्रिया अधिगम, ये चीज आपको कहीं ना कोई समझाएगा इतनी डिटेल से और ना ही आप समझ पाओगे। हमारे सामने शब्द है उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम, यानी उद्दीपन ये है, इसके अंदर अगर अनु, इसके अगर कोई क्रिया करता है ये, तो ये आलंबन इस समय अधिगम को कैसे प्राप्त करेगा। अब समझो यहां पर क्या है, दो चीजें हैं। ये यहां पर आया और बैठ गए। यहां पर साथियों एक आम नीचे गिरा, आम गिरा या पत्ते गिरे, इसको एक जानवर ने खा लिया। ये इसको देख रहा है, इसकी क्रिया हुई, इससे कुछ फल और पत्ते नीचे गिरे, एक जानवर ने खा लिया, मान लो भैंस ने खा लिया। अब इसको ज्ञान प्राप्त हुआ, इस राहगीर को ज्ञान प्राप्त एक तो यह हुआ कि इसको ये जानवर भी खा सकते हैं। अगर ये राहगीर आम को खाएगा तो आम इसको मीठा लगेगा, तो मीठे का अनुभव प्राप्त होगा, अधिगम प्राप्त होगा और इसकी भूख खत्म हो जाएगी। अब इसने देखा कि जानवर ने आम खा लिए, ये अधिक अनुक्रिया हुई, इस जानवर ने आगे दूध दिया, भैंस ने दूध दिया। ये सब क्या है, ये उद्दीपन की अनुक्रिया है। और इससे भी अगर हम सीखते हैं, अगर सामने वाला व्यक्ति कोई काम कर रहा है तो उससे भी हमको सीख मिलती है। इसे कहते हैं उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम। ठीक है, उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम। हम सीखते इसलिए हैं कि सामने वाला कुछ अगर कोई काम कर रहा है तो उससे भी हमको सीख प्राप्त होती है। इसे कहते हैं उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम। समझ लगी बात?
सोने करे सर आलंबन को ही अनुक्रिया कहते हैं क्या? अरे बेटा अनुक्रिया का मतलब होता है किसी कार्य को करना या कोई हलचल होना, किसी क्रिया का होना अनुक्रिया है। जैसे ये आम नीचे गिर गया अनुक्रिया है, पत्ते नीचे गिर गया अनुक्रिया है, इसे कहते हैं अनुक्रिया। जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं, ये इस क्रिया है अपने आप में, ये भी क्रिया है ना, ये तो मैं आपको पढ़ा रहा हूं, हम पढ़ रहे हैं, क्रिया है, कोई काम को कर रहे हैं ना, इसलिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो समझ गए आप उद्दीपन अनुक्रिया आप समझ गए हैं। इसमें आता है श्रृंखला अधिगम, शाब्दिक साहचर्य और विभेदन अधिगम। मैं आपको नोट्स लगा दूंगा, वहां से आप रीड कर लेना, इतना महत्वपूर्ण चीजें नहीं है, नहीं मैं आपको और समझा देता। विभेदन अधिगम और साथियों संप्रत्यय अधिगम, विनय अधिगम, समस्या समाधान अधिगम, फिर शिक्षण की आएगा आवश्यकताएं। देखो आपको ये नोट्स दे रहा हूं, वहां से पढ़ लेना, नहीं तो मैं कल की क्लास में ये दो चार लाइनों को और समझा दूंगा कि इन लाइनों का मतलब क्या होता है। ठीक है, ये नोट्स आपको Dr. Lokesh Bali Telegram channel पर मिल जाएंगे। मेरे जितने भी नोट्स हैं आपको रोज इस टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे, जिसका नाम है that is Dr. Lokesh Bali Telegram channel. ये क्लास रोज नौ बजे होती है, इस चीज का आपको विशेष ख्याल रहे। ठीक है, रोज नौ बजे Dr. Lokesh Bali Telegram channel. पिछली टोटल ट्वेंटी फोर्टी थ्री क्लास पीछे हो चुकी हैं, उम्मीद है आप उनको डेली लगातार देख रहे होंगे इस क्लास के साथ साथ। कितने लोग हैं जो लाइव क्लास देखते हैं नौ बजे और एक क्लास पुरानी भी देखते हैं, मुझे बताओ कमेंट्स करके कि कुछ लोग हमसे बाद में जुड़े हैं बैच अर्जुना में, क्योंकि।